Astrology एक डिवाइन दैवी विद्या है। आजकल जो आप देख रहे हैं कि चंद्रमा से बनने वाले ज्योतिषी योग के बारे में बता रहे हैं या योग made by moon in astrology, इसके बारे में चर्चा हो रही है। तो उसी कंटिन्यूएशन में एक और चंद्रमा से बनने वाला योग देखते हैं आज, जिसका नाम है चंद्र मंगल योग। चंद्र और मंगल से बनने वाला योग चंद्र मंगल योग, या इसी को महालक्ष्मी योग भी कहा जाता है। इसके दो नाम हैं, या तो चंद्र मंगल योग या महालक्ष्मी योग, राइट। तो चंद्र और मंगल, इसमें दो ग्रह इन्वॉल्व होते हैं। तो ये ग्रह कैसे बनेगा इसको देखते हैं कि चंद्रमंगल योग कहने का मतलब ये है कि जब चंद्रमा और मंगल, चंद्रमा और मंगल कुंडली में बारह हाउसेज हैं, वो किसी एक हाउस में बैठ जाएं, राइट, दोनों साथ बैठ जाएं, चंद्र और मंगल एक साथ बैठ जाएं, और या फिर आमने सामने बैठें और एक दूसरे पर पूर्ण दृष्टि डालते हों, या तो एक साथ बैठ जाएं या बिल्कुल आमने सामने बैठें, यहाँ पे यहाँ बैठें, यहाँ बैठें, इस तरीके से, तो वो एक दूसरे पर पूर्ण दृष्टि डालते हों तब भी चंद्र मंगल योग बनेगा, राइट। और चंद्र मंगल योग बनने पर ये व्यक्ति जो है बहुत ज़्यादा मनी अर्न करता है। इस योग में एक ख़ास चीज़ ये है कि चंद्र मंगल योग बनने पर व्यक्ति बहुत धनी होता है, बहुत ज़्यादा पैसा कमाता है, और इसीलिए इसको महालक्ष्मी योग भी कहा गया है। अब ये चंद्र मंगल योग कैसे बनेगा, कुंडली में क्या क्या कंडीशंस हैं उसकी, ये देखते हैं। तो चंद्र मंगल योग बनने के लिए ज़रूरी है कि दोनों ग्रह यानी चंद्र और मंगल दोनों योग कारक हों। योग कारक कहने का मतलब क्या है कि वो अच्छे घरों के लॉर्ड्स हों, केंद्र के लॉर्ड हों, त्रिकोण के लॉर्ड हों, या दो नंबर ग्यारह नंबर के लॉर्ड हों, इस तरीके से वो योग कारक होने चाहिए, राइट। और इसके अलावा अगर दोनों ग्रह सपोज योग कारक नहीं है तो एक ग्रह कम से कम एक ग्रह योग कारक हो और दूसरा ग्रह सम होना चाहिए। सम का मतलब कि न तो वो योग कारक है नहीं मारक है। तो दोनों ग्रह में या तो दोनों योग कारक हो या एक ग्रह योग कारक और दूसरा सम होना चाहिए। अगर दोनों में से एक भी मारक होगा तो वो यानी अच्छे घरों का लॉर्ड्स नहीं होगा तो योग नहीं बनेगा, चंद्र मंगल योग उस कंडीशन में नहीं बन सकता, राइट। इसके अलावा वो वेल प्लेस्ड होना चाहिए। चंद्र मंगल जहाँ योग बन रहा है वो अच्छी जगह बने। अच्छी जगह का मतलब केंद्र में बने, एक चार सात दस या त्रिकोण एक नंबर पाँच नंबर नौ नंबर, या मनी स्थान, कुंडली का मनी स्थान दो स्थान होता है, दो नंबर और ग्यारह नंबर, तो केंद्र में, त्रिकोण में या दो नंबर और ग्यारह नंबर हाउस में अगर बनेगा उस केस में फिर वो चंद्र मंगल योग बनेगा, राइट। इसके अलावा दोनों की डिग्री अच्छी होनी चाहिए, दोनों डिग्री दोनों की अच्छी हो, बहुत कम होगी बहुत ज़्यादा होगी तो इनफेक्टिव हो जाएंगे, तब वो चंद्र मंगल योग बनेगा भी तो उसका असर ही नहीं रहेगा, इनफेक्टिव हो जाएगा, राइट। इसके अलावा चंद्रमा इसमें इन्वॉल्व है चूँकि, तो चंद्रमा पक्ष में हमेशा बला बली होना चाहिए, राइट। चंद्रमा जो है वो पक्ष में बली हो, यानी सूर्य से जितना दूर होगा तो वो पक्ष में बली होगा। तो चंद्रमा स्ट्रांग होना चाहिए, डिग्री वाइज दोनों अच्छे होने चाहिए, और दोनों या तो योग कारक हो या एक योग कारक दूसरा सम हो, और कुंडली में वेल प्लेस्ड होना चाहिए, जैसे आपको बताया।
अब मान लीजिए कि चंद्र मंगल योग बन गया, चंद्र मंगल योग बना किसी कुंडली में, तो फिर वो क्या उसका असर होगा, क्या रिजल्ट मिलेगा, इसको देखते हैं। तो चंद्रमा और मंगल दो ग्रहों से बन रहा है। तो चंद्रमा क्या है? चंद्रमा एक बहुत ही शांत पीसफुल प्लेनेट है। चंद्रमा जो है इंसान का मन है, उसकी फीलिंग्स हैं, उसके इमोशंस हैं, मेंटल पीस का कारक है। और उसके जस्ट अपोजिट मंगल क्या है? मंगल साहस, पराक्रम, ऊर्जा से भरा हुआ और ज़रूरत पड़ने पर उसको बहुत क्रोध आ जाए और लड़ने भिड़ने वाला, इस तरीके से, या एडवेंचर लाइक करने वाला ऐसा ग्रह है। तो दोनों एक दूसरे के बिल्कुल अपोजिट हैं, लेकिन चंद्रमा और मंगल से ये योग बन रहा है। तो आ, क्या होगा अल्टीमेटली, ऐसा व्यक्ति जो है थोड़ा सा अनरिलायबल होता है। वो कभी तो बहुत ही शांत रहेगा, आप कितना भी इंस्टिगेट करें, कितना भी बोलें उसके अगेंस्ट में, एकदम शांत, कोई असर ही नहीं पड़ा जैसे उसके ऊपर, राइट। ये इस तरीके से नेचर कभी कभी ऐसा होगा। लेकिन कभी जो है वो मतलब वो बड़ा अनरिलायबल टाइप का कि ज़रा सी बात कही गई वो एकदम बात का बतंगड़ बना देगा, अचानक उसको क्रोध आएगा यानी आउटबर्स्ट हो जाएगा और फिर वो बहुत ज़्यादा क्रोध में आ जाएगा, राइट। तो ये थोड़ा सा एक ये पॉइंट है इसका कि चंद्र मंगल योग बनने के ऊपर, बनने पे वो व्यक्ति जो है थोड़ा सा अनरिलायबल होता है नेचर उसका, कभी अचानक क्रोध आएगा, कभी एकदम शांत रहेगा, इस तरह से होता है ये। और अब मान लीजिए चंद्र मंगल योग बन रहा है, जिस जगह बन रहा है उस पर या तो शुभ प्रभाव हो या अशुभ प्रभाव हो, दो तरह के हो सकते हैं ये। अगर शुभ प्रभाव उसके ऊपर पड़ रहा है, शुभ ग्रहों का प्रभाव है और चंद्रमा ज़्यादा स्ट्रांग है मंगल से, तो वो व्यक्ति क्या होगा कि फिर वो बहुत अपनी मेहनत से, एक तो बताया आपको कि मेहनत, इसमें धन बहुत कमाता है, तो वो अपनी मेहनत से धन कमाएगा, ये मेन चीज़ है। अगर शुभ प्रभाव है चंद्र मंगल योग बनने पर तो वो अपनी मेहनत से बड़ी ईमानदारी के साथ धन कमाएगा और उसको कहीं से कोई हेल्प नहीं मिलती है ऐसे आदमी को, लेकिन वो हार नहीं मानता, राइट। वो हार नहीं मानेगा, चैलेंज स्वीकार करेगा और वो आगे बढ़ता रहेगा, प्रोग्रेस करेगा और धन कमाएगा। और ऐसे व्यक्ति जो हैं बड़े क्लेवर माइंडेड होते हैं। Clever minded in the sense कि चूँकि मनी से रिलेटेड काम है तो वो मनी कैसे इकट्ठा करना है, मनी कैसे अर्न करना, इकट्ठा करना, उसको सही जगह इन्वेस्ट करना, ये सब चीज़ें उसको आती हैं, इसमें बड़ा क्लेवर माइंडेड होता है वो। तो ये अगर चंद्र मंगल पे शुभ प्रभाव है तब उस केस में ऐसा होगा, राइट। अब मान लीजिए कि चंद्र मंगल पे थोड़ा अशुभ प्रभाव है, वो थोड़ा सा अशुभ ग्रहों का असर है, युति है, दृष्टि जो भी है, तो ऐसे केस में क्या होगा, व्यक्ति ज़रूरत से ज़्यादा क्रोधी होगा, उसको क्रोध बहुत जल्दी आएगा और बड़ा जिद्दी नेचर का होगा और इसके अलावा वो फिर गलत तरीके से धन कमाएगा। धन तो कमाएगा, चंद्र मंगल योग बनने पे धन कमाएगा, अर्न करेगा, लेकिन फिर वो ईमानदारी से और मेहनत से नहीं बल्कि वो गलत तरीके से धन कमाएगा और धन अर्न करने के चक्कर में अपने भाई बहन तक को धोखा दे सकता है। उसके मदर से और रिलेटिव्स के साथ में रिलेशंस भी उसके ख़राब हो सकते हैं और अच्छे नहीं होते। तो इस तरीके से मनी तो अर्न करेगा, लेकिन वो फिर गलत तरीके से भी मनी अर्न कर सकता है, राइट। और अब ये चंद्र मंगल योग बन रहा है, देखिए चंद्र मंगल योग बन रहा है तो कुंडली में ये एक नंबर अगर ए सपोज एक नंबर चार नंबर एक नंबर चार नंबर सात नंबर आठ नंबर या बारह नंबर हाउस में अगर बनता है, एक चार एक चार सात आठ बारह हाउस में अगर चंद्र मंगल योग बनता है तो मंगल चूंकि एक चार सात आठ बारह हाउस में बैठेगा चंद्र मंगल योग बनने पर, उस केस में फिर वो मांगलिक योग भी बन सकता है, बन सकता है, कोई ज़रूरी नहीं है। तो जो आप मांगलिक योग बताएंगे तो आपको बताएंगे उसके बारे में कि वो पॉइंट्स उसके नलीफाई होने के भी पॉइंट्स होते हैं, लेकिन फ़िलहाल अगर नहीं नलीफाई हुआ तो वो चूँकि चंद्र मंगल दोनों एक चार सात आठ बारह में अगर बना रहे हैं ऐसा योग, तो वहाँ पर व्यक्ति जो है वो एक मांगलिक भी हो सकता है, मांगलिक योग बन सकता है। उस केस में फिर वो उसकी मैरिड लाइफ ख़राब होगी, मैरिड लाइफ ख़राब हो जाएगी, हस्बैंड वाइफ में रिलेशंस अच्छे नहीं रहेंगे और वो तलाक तक की नौबत आ सकती है, राइट। तो चंद्र मंगल योग बनने पर ये जो रिजल्ट्स बताए आपको, अब ये चंद्र मंगल योग जिस व्यक्ति का बनेगा तो ऐसे व्यक्ति जो हैं वो प्रोफेशन या कैरियर बनाते हैं अपना, या तो वो डॉक्टर बने या फिर वकील एडवोकेट बन सकते हैं ऐसे व्यक्ति, और एक अच्छे एडमिनिस्ट्रेटर बन सकते हैं और किसी एडवेंचर वाले काम को एडॉप्ट कर सकते हैं जिसमें एडवेंचर हो, ऐसा काम उनको अच्छा लगेगा, वो एस्ट्रोलॉजर तक बन सकते हैं, राइट। तो ये चीज़ें आपको बताई कि ये चंद्र मंगल योग बनने पर क्या-क्या उसका असर होगा, अगर शुभ प्रभाव है तो, अशुभ प्रभाव है तो किस तरीके से वो अपना फल देगा चंद्र मंगल योग, इसके बारे में बताया आपको। अब आपको शुरू में जो बताया कि चंद्र मंगल योग बनने के लिए दो कंडीशन ज़रूरी हैं, या तो वो दोनों ग्रह योग कारक हो चंद्र और मंगल, या उनमें से एक ग्रह योग कारक हो दूसरा ग्रह सम हो। तो अब वो हर एक लग्न की कुंडली में तो नहीं पॉसिबल है कि दोनों ही ग्रह योग कारक हो जाएं, या एक ग्रह सम हो एक ग्रह योग कारक हो, कहीं ना कहीं वो मारक भी होगा। तो ये देखते हैं कि अब वो बारह लग्न जो है, टोटल बारह लग्न होती हैं, तो बारह लग्न में किस किस लग्न में चंद्र मंगल योग बन सकता है, राइट, इसको देखते हैं। इसके लिए हमने आपके लिए छः बर्थ चार्ट्स लिए हैं, छः कुंडलियाँ लिया है, एक नंबर, दो नंबर, तीन, चार, पाँच, छः, छः कुंडली है। और जगह की कमी होने की वजह से हर एक बर्थ चार्ट या कुंडली में दो दो लग्न हमने लिया है, राइट। तो एक जो लग्न है उसमें देखिए ये सर्किल में नंबर नहीं है, ऑर्डिनरी नंबर ऐसे लिखे हुए हैं, और दूसरी जो लग्न बनती है उसमें सर्किल में नंबर हैं। तो आप इस तरह समझ लें उसको कि एक जो है विदाउट सर्किल वाला, दूसरा दूसरी लग्न जो है जिसमें नंबर्स लिखे हैं वो विद सर्किल वाले हैं, राइट। इस तरह से आप डिस्क्रिमिनेट कर सकते हैं दो, दोनों को।
अब शुरू करते हैं मेष लग्न। पहली मेष लग्न देखिए, ये यहाँ पे सर्किल में नहीं है, तो जितने भी नंबर बिना सर्किल वाले हैं वो मेष लग्न वाले हैं। तो मेष लग्न में आप देखिए कि यहाँ चंद्रा चंद्रमा चंद्रमा और मंगल की क्या पोजीशन है। तो मेष लग्न में चंद्रमा यहाँ पर चतुर्थेश बन रहे हैं, राइट। ये फोर्थ हाउस के लॉर्ड हैं, यानी अच्छे हुए। और लग्नेश यहाँ क्या है, मंगल है, मंगल के मित्र हैं, इसलिए क्या हो गए, चंद्रमा योग कारक हो गए। तो चंद्रमा और मंगल दोनों में एक ग्रह तो योग कारक हुआ। अब मंगल, मंगल की दो राशियां, एक नंबर और आठ नंबर, देखिए लग्नेश और अष्टमेश बने, यानी ये भी योग कारक हैं। तो मेष लग्न की कुंडली में चंद्रमा और मंगल दोनों योग कारक हो गए। तो अगर ये वेल प्लेस्ड हों और जो कंडीशंस आपको बताई, तो उस केस में ये चंद्र मंगल योग पॉसिबल है, बन सकता है यहाँ पर, राइट। तो मेष लग्न की कुंडली में चंद्र मंगल योग बन सकता है। और यहाँ पर सिर्फ कहाँ नहीं बनेगा मेष लग्न की कुंडली में, ये तीन नंबर, छः नंबर, आठ नंबर और बारह नंबर हाउस में नहीं बनेगा, क्योंकि अच्छे हाउसेज नहीं है। तो तीन, छः, आठ, बारह हाउस को छोड़कर बाकी जगह बनेगा। इसके अलावा आप ये देखिए कि एक यहाँ पर कंडीशन है, राइट। ये एक ये जो फोर्थ हाउस है इसमें चार नंबर राशि है, मंगल यहाँ नीच के हो जाते हैं, यहाँ पर तो ये दस नंबर राशि में दिग्बली हो जाएंगे, दिग्बली। लेकिन यहाँ पर मंगल नीच का होगा तो फोर्थ हाउस में भी चंद्रमंगल योग नहीं बनेगा। तो तीन, छः, आठ, बारह और चार नंबर हाउस को छोड़कर बाकी जगह जो है ये चंद्रमंगल योग मेष लग्न की कुंडली में बनेगा, राइट। अब सेकंड जो लग्न लेते हैं वो वृक्ष लग्न की कुंडली है, टॉरस लग्न की। इसमें देखिए तो इसमें जो सर्किल वाले नंबर्स हैं उनको आप ध्यान दें, ये सर्किल वाले नंबर की टॉरस लग्न है। तो वृक्ष लग्न जो है इसका, इसमें चंद्रमा देखिए कहाँ पर है, चंद्रमा का आ गए यहाँ पर थर्ड स्थान में, राइट। तो थर्ड स्थान अच्छा नहीं है, इसके लॉर्ड बने यानी वो मारक हो गए। इसके अलावा ये लग्नेश क्या है, शुक्र है, शुक्र के शत्रु भी हैं चंद्रमा, इसलिए चंद्रमा मारक हो गए। और मंगल क्या पोजीशन है, तो मंगल देखिए, मंगल यहाँ पर ये द्वादशेश हैं और सप्तमेश हैं, सप्तमेश और द्वादशेश बन के मंगल भी मारक हो गए, यानी चंद्रमा और मंगल दोनों मारक हैं। तो इस केस में सवाल ही नहीं उठता, यहाँ चंद्र मंगल योग इस लग्न की कुंडली में, वृक्ष लग्न की कुंडली में नहीं बन सकता। अब आते हैं तीन नंबर कुंडली, देखिए मिथुन लग्न, ये विदाउट सर्किल वाले नंबर्स हैं। देखिए तीन नंबर ये इस तरह से, ये विदाउट सर्किल वाले। तो इसमें देखिए चंद्रमा कहाँ है, चंद्रमा यहाँ पर ये द्वितीयेश सेकंड के लॉर्ड हैं और यानी मारक स्थान के लॉर्ड हैं, प्लस जो लग्नेश बुध है इसके शत्रु भी हैं, तो इसलिए चंद्रमा यहाँ मारक हो गए, राइट। चंद्रमा यहाँ मारक हैं। और इसके अलावा अगर आप इसको देखें मंगल को, तो मंगल यहाँ पर ये देखिए एकादशेश और षष्ठेश हुए, षष्ठेश और एकादशेश होके, और इसके अलावा लग्नेश बुध के ये भी शत्रु हो गए, तो इसलिए ये यहाँ चंद्रमा और मंगल दोनों मारक हैं, तो इसलिए यहाँ सवाल ही नहीं उठता, यहाँ चंद्र मंगल योग नहीं बन सकता। अब नेक्स्ट चार नंबर लग्न लेते हैं, कर्क लग्न। तो कर्क इसमें देखिए ये सर्किल वाले नंबर्स हैं, चार नंबर कर्क लग्न है।
तो कर्क लग्न में ये चंद्रमा तो की यही राशि है, इसलिए चंद्रमा क्या हो गए, योग कारक हो गए, चूँकि लग्नेश हैं। मंगल देखिए, मंगल जो है कहाँ पर, मंगल एक यहाँ हुए सप्तम, ये दशमेश, और दूसरे हुए यहाँ पर ये हुए पंचमेश। तो पंचमेश और दशमेश होके योग कारक हो गए, लेकिन चंद्रमा चंद्रमा यहाँ पर योग कारक है और मंगल भी योग कारक है, इसलिए कर्क लग्न की कुंडली में ये योग कारक बने, ये योग कारक हैं दोनों ग्रह, इसलिए यहाँ चंद्र मंगल योग बनेगा। तो कर्क लग्न की कुंडली में चंद्र मंगल योग बन सकता है। ये कहाँ नहीं बनेगा, तीन नंबर, छः नंबर, आठ नंबर, बारह नंबर हाउस में नहीं बनेगा, राइट। तीन छः आठ बारह हाउस में अगर चंद्र मंगल बैठेंगे तो वहाँ नहीं बनेगा। इसके अलावा आप देखिए कहाँ पर नीच राशि है, तो नीच राशि जो है वो एक तो ये ये यहाँ पर एक मिनट, एक नंबर, पाँच नंबर, राइट, ये चंद्रमा मंगल यहाँ पर नीच के हो जाएंगे, राइट। मंगल यहाँ चार नंबर की राशि में मंगल नीच के हो जाते हैं और दस नंबर में वो उच्च के, दस नंबर के में उच्च के होते हैं मंगल, तो यहाँ पर मंगल नीच के हो जाएंगे, इसलिए यहाँ भी चंद्र मंगल योग नहीं बनेगा। और इसके अलावा वो पाँच नंबर में देखिए ये आठ नंबर राशि है, यहाँ चंद्रमा नीच के हो जाते हैं वृश्चिक राशि में, तो यहाँ भी नहीं बनेगा। तो कर्क लग्न की कुंडली में चंद्र मंगल योग बन सकता है, लेकिन तीन नंबर, छः नंबर, आठ नंबर, बारह नंबर और एक नंबर और पाँच नंबर हाउस में ये नहीं बनेगा। अब नेक्स्ट आते हैं पाँच नंबर, देखिए ये सिंह लग्न की कुंडली है। तो सिंह लग्न की कुंडली में अगर आप देखें तो चंद्रमा कहाँ पर है, चंद्रमा यहाँ पर ये देखिए विदाउट सर्किल वाले नंबर्स हैं, तो चंद्रमा यहाँ द्वादशेश हो गए। द्वादशेश होने का मतलब लग्नेश के मित्र तो हैं लेकिन द्वादशेश हैं, द्वादश का लॉर्ड है, इसलिए वो मारक हो गया। और मंगल देखिए कहाँ पर है, मंगल छः सात आठ, राइट, मंगल यहाँ पर एक राशि यहाँ पर और एक राशि इनकी यहाँ पर है, तो ये चतुर्थेश और नवमेश बन के योग कारक हुए। तो मंगल तो योग कारक है, लग्नेश के मित्र भी हैं, लेकिन चंद्रमा इसमें चूंकि मारक हो गया, इसलिए सिंह लग्न की कुंडली में चंद्र मंगल योग नहीं बनेगा। अब कन्या लग्न की कुंडली में देखिए, कन्या लग्न की कुंडली में ये जिसमें सर्किल वाले नंबर्स हैं, इसमें चंद्रमा की राशि ये है यहाँ पर एकादश भाव में, और इसके अलावा ये लग्नेश बुध के शत्रु भी हैं, इसलिए चंद्रमा यहाँ मारक हो गए। और अब इसको देखिए क्या नाम, मंगल को, तो मंगल की दो राशियाँ आठ नंबर और एक नंबर, ये तृतीयेश और अष्टमेश बने, तो मंगल भी यहाँ पर मारक हो गए। तो चंद्रमा मंगल दोनों मारक हैं, इसलिए यहाँ पर कन्या लग्न की कुंडली में वो भी नहीं बनेगा, न तो पाँच नंबर में न ही छः नंबर की लग्न में बन सकता है। अब आते हैं सात नंबर की लग्न, देखिए तुला लग्न की कुंडली में, राइट। तो तुला लग्न की कुंडली में अगर आप देखें तो चंद्रमा यहाँ पर है, ये बिना सर्किल वाले नंबर्स हैं, तो यहाँ पर चंद्रमा ये दशमेश हुए, दशम स्थान एक बहुत अच्छा स्थान है, लेकिन लग्नेश शुक्र है, लग्नेश शुक्र के ये शत्रु हैं, तो चूंकि दशम स्थान के लॉर्ड हैं, अच्छे स्थान के, और लग्नेश के शत्रु ज़रूर हैं, तो इसलिए क्या हुआ कि चंद्रमा यहाँ सम का दर्जा दिया गया, ये सम हो गए। अब मंगल देखिए तो मंगल जो है एक नंबर यहाँ राशि यहाँ पर और दूसरी राशि यहाँ पर है, ये दोनों मारक स्थान के स्वामी हैं, सप्तमेश और द्वितीयेश मारक स्थान के स्वामी हैं, और इसके अलावा लग्नेश के यानी शुक्र के शत्रु भी हैं, तो इसलिए ये यहाँ पर मारक हो गए। तो एक ग्रह सम है, दूसरा मारक है, इसलिए ये योग यहाँ तुला लग्न की कुंडली में नहीं बन सकता चंद्रमंगल। अब आठ नंबर में देखते हैं, आठ नंबर की राशि ये देखिए लग्न है जिसमें सर्किल वाले नंबर्स हैं, तो आठ नंबर यानी वृश्चिक लग्न की कुंडली में देखें तो मंगल की एक राशि यहाँ पर, दूसरी राशि यहाँ पर, यानी मंगल लग्नेश और यहाँ षष्ठेश हुए, चूँकि लग्नेश हैं इसलिए योग कारक हुए। चंद्रमा देखिए कहाँ पर हैं, चंद्रमा यहाँ पर नवमेश हो गए, भाग्येश हो गए, और लग्नेश के मित्र भी हैं मंगल के, तो इसलिए चंद्रमा और मंगल दोनों योग कारक हैं, इसलिए वृश्चिक लग्न की कुंडली में ये योग बनेगा, चंद्र मंगल योग बन सकता है। अब ये कहाँ नहीं बनेगा, तो तीन नंबर, छः नंबर, आठ नंबर और बारह नंबर हाउस में नहीं बनेगा। और इसके अलावा यहाँ पर देखिए चंद्रमा नीच के हो जाएंगे, राइट, तो लग्न में नहीं बन सकता। और इसके अलावा ये नाइन नंबर में यहाँ पर इस जगह नाइन्थ स्थान में मंगल नीच के हो जाएंगे, तो तीन, छः, आठ, बारह और लग्न यानी एक नंबर और नाइन्थ नंबर हाउस में चंद्र मंगल योग नहीं बनेगा, बाकी जगह बन सकता है वृश्चिक लग्न की कुंडली में, राइट। अब आते हैं ये धनु लग्न की कुंडली में देखिए, तो धनु लग्न यानी जो विदाउट नंबर, विदाउट सर्किल वाले नंबर्स हैं, यानी सेजिटेरियस लग्न, इसमें चंद्रमा देखिए कहाँ पर है, चंद्रमा ये यहाँ पर आ गए, अष्टमेश हो गए, मारक हो गए, राइट। चंद्रमा अष्टमेश हो गए, इसके मित्र हैं लग्नेश बृहस्पति के, लेकिन ये मारक हुए। चंद्र मंगल देखिए तो मंगल की एक राशि, मंगल की एक राशि यहाँ पर है और एक राशि यहाँ पर है, ये पंचमेश और द्वादशेश हुए, तो चूंकि त्रिकोण के स्वामी है इसलिए योग कारक हुए। अब चूंकि चंद्र मंगल में एक ग्रह जो है वो मारक है, दूसरा योग कारक है, तो ये योग यहाँ नहीं बनेगा। अब ये कैप्रिकॉर्न या मकर लग्न की कुंडली देखते हैं। मकर लग्न की कुंडली में ये ये देखिए, इसमें जो सर्किल के नंबर्स हैं, सर्किल वाले, उसको देखिए, तो इसमें मकर लग्न की कुंडली में चंद्रमा ये देखिए यहाँ क्या हुए, सप्तमेश हो गए, यानी मारक स्थान के स्वामी हैं, और लग्नेश शनि के शत्रु भी हैं, इसलिए मारक हो गए। तो और इसके अलावा ये एक नंबर और आठ नंबर, ये चतुर्थेश और एकादशेश, मंगल चतुर्थेश और एकादशेश होके, और इसके अलावा लग्नेश चतुर्थेश ये चतुर्थेश हुए और एकादशेश हुए और लग्नेश शनि है, इसके शत्रु भी हैं, तो यहाँ पर ये मारक हो गए, राइट। ये मारक नहीं हुए, राइट, एक एक मिनट, ये मारक नहीं हुए, यहाँ पर क्या हुए, ये सम हो गए, क्योंकि फोर्थ स्थान एक अच्छे अच्छा स्थान माना जाता है। तो मंगल यहाँ पर ये फोर्थ स्थान के चतुर्थेश और एकादशेश होकर और लग्नेश के शत्रु होकर, शनि के शत्रु होकर यहाँ पर ये सम हुए। लेकिन चूंकि लग्ने चंद्रमा यहाँ पर मारक है, इसलिए एक मारक और दूसरा सम का दर्जा दिया जा रहा है मंगल को, इसलिए ये कैप्रिकॉर्न या मकर लग्न की कुंडली में भी नहीं बन सकता। अब आते हैं ये कुंभ लग्न की कुंडली में, राइट। कुंभ और मीन दो लग्न की कुंडलियाँ देखिए यहाँ पे, तो इसमें कुंभ लग्न की कुंडली जो जिसमें कि विदाउट सर्कल वाले नंबर्स हैं, इसमें चंद्रमा देखिए कहाँ पर है, चंद्रमा ये यहाँ पर है, षष्ठेश है, तो ये मारक हो गए, राइट। षष्ठेश होने का मतलब ही मारक हो गए, लग्नेश के शत्रु भी हैं, ये मारक हो गए। अब ये इसको मंगल को देखिए तो मंगल की एक राशि कहाँ पर, मंगल की एक राशि देखिए यहाँ पर है दशमेश हुए, और एक राशि यहाँ पर ये है तृतीयेश है, तृतीयेश और दशमेश, और इसके अलावा ये लग्नेश शनि के शत्रु भी हैं, तो ये क्या हुए यहाँ पर, ये सम हो गए। तो मंगल तो सम हुए चूँकि अच्छे घर के लॉर्ड हैं दशमेश, लेकिन लग्नेश के शत्रु हैं, इसलिए ये यहाँ पर सम का दर्जा दिया गया। और लेकिन लग्नेश यहाँ चंद्रमा यहाँ पर मारक हैं, तो दो में से एक ग्रह मारक है, तो ये चंद्रमंगल योग कुंभ लग्न की कुंडली में नहीं बनेगा। अब बारह नंबर की कुंडली देखते हैं मीन लग्न की कुंडली में। इसमें देखिए बारह लग्न की कुंडली में यहाँ पर ये चंद्रमा कहाँ है देखिए, तो इस सर्किल वाले नंबर से, राइट, इसमें सर्किल वाला नंबर ये पंचमेश हुए, पंचमेश हैं चंद्रमा देखिए यहाँ पे, तो ये क्या हुए, त्रिकोण के स्वामी हैं और इसके अलावा लग्नेश बृहस्पति के मित्र भी हैं, तो इसलिए ये योग कारक हुए। अब इसको देखिए <clears throat> मंगल को, मंगल की एक राशि यहाँ पे और एक राशि यहाँ पे, यानी नवमेश और ये द्वितीयेश हुए, इसलिए योग कारक हुए और लग्नेश बृहस्पति के मित्र भी हैं, तो यहाँ पर चंद्रमा और मंगल दोनों योग कारक हो गए <coughs> और इसलिए ये कुंड ये जो है चंद्रमंगल योग यहाँ बन सकता है। <coughs> अभी कहाँ नहीं बनेगा मीन लग्न कुंडली में, यहाँ तीन नंबर, छः नंबर, आठ नंबर और बारह नंबर में नहीं बनेगा, यहाँ नहीं बन सकता। और कहाँ नहीं बनेगा, ये देखिए यहाँ पर ये मंगल नीच के हो जाएंगे फिफ्थ हाउस में, राइट, फिफ्थ हाउस में मंगल नीच के हो जाएंगे, यहाँ पर नहीं बनेगा। और इसके अलावा ये नाइन्थ हाउस में यहाँ चंद्रमा नीच के हो जाएंगे वृश्चिक राशि में, इसलिए यहाँ नहीं बनेगा। तो मीन लग्न की कुंडली में चंद्रमंगल योग बन सकता है, लेकिन तीन नंबर, छः नंबर, आठ नंबर और बारह नंबर और पाँच नंबर और नौ नंबर के हाउस को छोड़कर जहाँ पर ये अच्छा फल नहीं देंगे और वो पाँच नंबर, आठ नौ नंबर में तो ये नीच के हो जाएंगे, बाकी तीन छः आठ बारह में भी ये नहीं बन सकता, तो बाकी जगह वो मीन लग्न की कुंडली में बन सकता है।
इस तरीके से आपको बताया कि आप देखें ये बारह लग्न की कुंडलियों में कहाँ बन सकता है, कहाँ नहीं बन सकता। इसमें जो हमने आपको बताया कि ये ये जो चंद्र मंगल योग बन सकता है वो सिर्फ एक नंबर मेष राशि में, कर्क कर्क लग्न की मेष लग्न में, कर्क लग्न में और इसके अलावा वृश्चिक लग्न में आपको बताया, और मीन लग्न की कुंडलियों में, चार लग्न की कुंडलियों में ये बन सकता है। एक नंबर, चार नंबर, आठ नंबर और बारह नंबर की कुंडलियों में, बारह नंबर की जो लग्न है उसमें बन सकता है, बाकी जगह नहीं बनेगा। तो चंद्र मंगल एक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट, क्योंकि व्यक्ति बहुत रिच होता है वो, और वो आपको बताया कि शुभ प्रभाव हो तो बहुत ईमानदारी से मेहनत से धन कमाता है, अशुभ प्रभाव हो तो वो गलत तरीके से भी वो मेहनत अपना धन कमा सकता है। तो इसके बारे में डिटेल आप देखें, समझें, स्टडी करें इसको, बहुत ही इंटरेस्टिंग बढ़िया टॉपिक है ये। और ये चंद्र मंगल योग बहुत एक इम्पॉर्टेंट योग माना जाता है। तो चंद्र मंगल योग या इसी को महालक्ष्मी योग भी कहते हैं, इसको आप ध्यान से देखें। Thank you.